तो घोसी का उपचुनाव कितना अहम है, इस बात का अंदाजा इसी से लगाइए कि जो तमाम बड़े नेता हैं वो इस वक्त घोसी की गलियों के, गांवों की खाक छान रहे हैं। और सबसे ज़्यादा जिसका दांव लगा है, यानी स्टेक पर जिसकी सबसे ज़्यादा प्रतिष्ठा लगी है, उसमें एक है om prakash rajbhar. om prakash rajbhar पूरे इस घोसी उपचुनाव में गांव-गांव, गली-गली, राजभर बस्ती से लेकर सभी बस्तियों में घूम रहे हैं। और जब हमने इनको यहाँ ढूंढा तो ये चौबेपुर के एक राजभर बस्ती में हमें मिले। स्वागत है आपका om prakash rajbhar ji.
Thank you.
और आपके पीछे इतनी जनता मुझे दिखाई दे रही है, मंच से आप लगातार वो नाम पढ़ रहे थे जिन्होंने आपको 100 रुपये, 50 रुपये, 60 रुपये, 20 रुपये, ऐसे लोगों को ने आपको चंदा दिया और इस कार्यक्रम को कराया।
ये उत्साह है, लोगों का जुनून है, पार्टी के प्रति समर्थन है, समर्पण है कि चंदा उतार करके मंच माई करके जबरी हमको बुलाए, नहीं हमारे गांव तक आइए, जबकि वैसे भी हम 8 मीटिंग 7 मीटिंग डेली करते हैं। हमारी पार्टी के हमारी आदत है, कहीं भी कोई चुनाव होता है पूरे मन से हम लोग लगते हैं। हम लोगों का लक्ष्य होता है कि मंजिल जब तक न मिल जाए तब तक पूरी ताकत से लगे रहो। तो
तो आपको क्या लग रहा है, मंजिल मिल रही है? क्योंकि इस बार तो मामला बड़ा, सुधाकर सिंह का नाम जिसको देखो
नहीं, कोई लड़ाई नहीं, कोई लड़ाई नहीं। नहीं, देखिए आपको बता दें कि याद होगा शायद जब मैं चुनाव वहाँ जहूराबाद लड़ रहा था अभी इसी बार, तो तमाम लोग की हार रहे हैं, हार रहे हैं, वोट नहीं मिल रहा है। मैं पहले बता दिया कि 50,000 वोट से जीतेंगे, क्योंकि एक एक वोट एक बूथ पर किस पार्टी को कितना मिलेगा हमने पूरा आंकड़ा निकाल रखा था। वही काम मैं यहाँ कर रहा हूँ। आप जहाँ बैठे हैं, अगर यहाँ की भी बात करूँ हम, तो शायद हमको अंदाजा कि 5% वोट सपा को मिलेगा।
95% आपको मिलेगा।
पूछ लीजिए, पीछे पूछ लीजिए, हम नहीं कह रहे हैं, पीछे किसी से पूछेंगे। देखिए, यहाँ समाजवादी पार्टी के 4 बार के शासन में नाई, गोंड, पाल, प्रजापति, चौहान, बिंद, केवट, मल्लाह, राजभर, जुल्हा, दुनिया, अंसारी, साई, दर्जी, फकीर, सब लोग दुखी हैं। जब सपा की गवर्नमेंट थी तो सपा ने ये नहीं सोचा कि हम कर क्या रहे हैं। गरीबों की जमीनों पर कब्जा करना, गरीबों को मार देना, मुकदमा न लिख देना, पुलिस की भर्ती हो या नौकरियों में जब भर्ती होती थी तो खुलेआम अपनी एक जाति की भर्ती होती थी और किसी को पूछते नहीं थे। तो आदमी अब बच्चे पढ़ लिख रहे हैं, अब ग्रेजुएट हो गए, पोस्ट ग्रेजुएट बच्चे हो गए, तो अब वो जा रहे हैं, जब देख रहे हैं थाने पर, तहसील पे, कचहरी में, तो उनको लग रहा है कि यार ये कुल अपने जतिये कहें के ना अखिलेश जी, ये शिवपाल जी, रामगोपाल जी ऐसा कहें के हमने कहे नहीं है। आज अगर पूरे मऊ की ही बात कर लें तो मऊ में नाई का, गोंड का, पाल का, प्रजापति का, खरवार का, विश्वकर्मा का, लोहार का, निषाद, बिंद, केवट, मल्लाह का एक भी बेटा किसी थाने पर दरोगा नहीं है। अब क्या कहेंगे?
सरकार चार चार बार आप बनाए, 40 साल कांग्रेस चलाई, 44 बार बसपा बनाई, क्यों नहीं मिला? अगर बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर ने संविधान में व्यवस्था नहीं दिया होता तो हम नहीं बोलते। पहले पन्ने पे लिखा समता, स्वतंत्रता, बंधुत्व और न्याय पर आधारित भारतीय संविधान, तो संविधान में सबको बराबर का अधिकार है, तो फिर दे क्यों नहीं रहे भैया? इसीलिए जनता इनसे नफरत।
नहीं, ये सब बातें तो सैद्धांतिक बातें होगी। जब चुनाव का वक्त आया तो कहा यह जा रहा है कि भाई घोसी का चुनाव सिर्फ इसलिए हो रहा है क्योंकि दल बदल हो गया। अब आप उन्हीं को जिता रहे थे कुछ महीने पहले, फिर भाजपा से उनको जिताने के लिए अब आप कुछ महीने बाद आ गए, तो भाई जनता पर इतना भरोसा क्यों करें?
पूछ लीजिए जनता से, हम पर नहीं छोड़िए, जनता से पूछ लीजिएगा। देखिए, जब सपा में गए तो एक भी सपाई ये नहीं कहा, बल्कि गुलाब का फूल लेकर के उनका स्वागत किया, माला पहनाया समाजवादियों ने। उस समय ये नहीं कहा कि ये दल बदल क्यों हो रहा है, तब तक बहुत खुश थे। आज अगर वो समझ गए कि समाजवादी पार्टी की सरकार नहीं है, हम गरीबों के रास्ते पुल पुलिया खड़ंजा थाना तहसील जिले पर पैरवी नहीं कर सकते, सरकार की बात ज्यादा सुनी जाती है, तो हम सरकार में क्यों न चले, तो वो तो लायक है कि समाजवादी पार्टी रिजाइन दे दिया, मतलब विधायकी से रिजाइन दे करके तब चुनाव हो रहा है ना, रिजाइन दे करके खुलेआम तो वो कह रहा है, खुलेआम कह रहा है भाई हम समाज के हित के लिए, हम पिछड़े दलित वंचित जिसका नाम लेकर के अखिलेश जी पीडीए की बात करते हैं, पीडीए के हित के लिए पीडीए एनडीए में शामिल हो गया, एनडीए ने पीडीए को टिकट दे दिया, इस नाते तकलीफ हो रही है समाजवादियों को।
हाँ, दारा सिंह ने
और कोई नहीं बोल रहा है, न भाजपा के लोग बोल रहे हैं, न कांग्रेस यहाँ है ये नहीं है, बसपा लड़ी नहीं रही है, हम लोग साथ हो गए हैं। खाली बस सबसे ज्यादा अगर दिक्कत किसी को हो तो समाजवादी पार्टी। कल आए थे अखिलेश चुनाव में सपा के साथ, जब मैं और दारा चौहान था, ये लोग समझ नहीं पाते हैं, पता नहीं कौन सी ज्योति से कौन सा आंकड़ा निकालते हैं। 1,08,422 वोट मिला था जब मैं और दारा चौहान के साथ था। यहाँ 65,000 वोट rajbhar का है, 55,000 वोट चौहान का है, दोनों का निकाल लीजिए, 60% से 70% पोलिंग होती है। हम 50 मान लेते हैं, 60,000, हम 40,000 वोट मान लेते हैं, तो 40,000 उसमें से निकाल दीजिए तो 68। अब इसके बाद वोट कहाँ से आ गया?
तो बसपा भी तो लड़ी थी, 55,000 उसके भी तो वोट थे। हाँ हाँ, तो वो तो आप वो भी आप अपने में जोड़ लेंगे।
52,000 बसपा पाई थी। तब 2 जून की घटना, जाइए गौवा में, किसी दलित बस्ती में जाइए, देखिए भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी हो गई कि माननीय मुलायम सिंह यादव जी को पहली बार 89 में मुख्यमंत्री बनाने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने समर्थन देके पिछड़े के नेता को मुख्यमंत्री बनाया। याद भूल गए समाजवादी पार्टी के लोग। 2 जून की घटना जब मायावती के VIP VVIP guest house कांड जब हुआ तो यही समाजवादी पार्टी के गुंडे मायावती जी का हत्या करने पर तुले हुए थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के विधायक ब्रह्मदत्त द्विवेदी अपने दल बल के साथ पहुंचे, बचाए ही नहीं बल्कि भारतीय जनता पार्टी ने समर्थन देकर दलित की बेटी को मुख्यमंत्री भी बनाया, एक बार नहीं 3 बार बनाया। आज हम भी यहाँ बैठ के बोल रहे हैं तो भारतीय जनता पार्टी की देन है। आज संजय निषाद जी बोल रहे हैं, दिख रहे हैं तो भारतीय जनता पार्टी की देन है। अनुप्रिया पटेल जी बोल रही हैं, दिख रही हैं तो भारतीय जनता पार्टी की देन है। आज केशव मौर्य जी दिख रहे हैं तो भारतीय जनता पार्टी की देन है। दारा चौहान जी दिख रहे हैं तो भारतीय जनता पार्टी की देन है। आज पिछड़े दलित के नेता दिख रहे हैं, मुसलमान के नेता दिख रहे हैं तो भारतीय जनता पार्टी की वजह से दिख रहे हैं। और समाजवादी पार्टी, रामगोपाल जी कहते हैं ये हमारा आदमी है, प्रोफेसर साहब, और ये शिवपाल जी कहते हैं हमारा आदमी है, और अखिलेश जी कहते हैं हमारा आदमी है।
नहीं तो आपने जो गठबंधन की बात की, जो जातियों को जोड़ने की बात की, तो चौहान, राजभर, निषाद ये सब दिख रहे हैं भाजपा के साथ, और वो जो राजपूत हैं, ठाकुर हैं, जो सवर्ण हैं, उनकी चर्चा ये हो रही है कि वो तो दल बदल रहे हैं तो हम सुधाकर सिंह के साथ हैं।
ये सपा के लोग चर्चा कर रहे हैं। देखिए, यहाँ सामान्य वर्ग के दिमाग में यह बात बैठ गई है, हम वोट देंगे तो अखिलेश को मिलेगा। सामान्य वर्ग के बीच में अब इस बात की चर्चा हो रही कि हमारा वोट हम अगर सपा के प्रत्याशी को देंगे तो ये वोट अखिलेश को मिलेगा, अखिलेश का सम्मान होगा, अखिलेश का जिंदाबाद लगेगा। अगर ये वोट हम कमल के फूल पर देते हैं तो योगी आदित्यनाथ की जीत होगी, नरेंद्र मोदी जी की जीत होगी, om prakash rajbhar की जीत होगी। ये यहाँ इस बात का है। rajbhar वोट देगा तो rajbhar की जीत, राजपूत ब्राह्मण भूमिहार देगा तो मोदी या योगी की जीत, निषाद देगा तो संजय निषाद की जीत, पटेल देगा तो पटेल की जीत, अहिया तो यादव की जीत होगी खाली अकेले। तो कैसे ही होगा काम?
कहा यह जा रहा है कि इस बार सब आपका बहुत कुछ दांव पर लगा है <laughs> क्योंकि आप सपा के साथ थे, आए, जिताने की जिम्मेदारी आपने उठाई और लगातार गांव-गांव घूमना।
कुछ नहीं है,
आपको लगता नहीं है कि इस बार बहुत कुछ आपका दांव पर है, जीत और हार में बहुत कुछ छिपा है?
कुछ नहीं है।
आप
देखिए, कुछ नहीं दाव पर है, कुछ नहीं दाव पर है। 520 बूथ है यहाँ, 388 बूथ पर, 388 बूथ पर, जिसमें ये भी बूथ है। यहाँ के लोगों से पूछ लीजिएगा, सामान्य वर्ग के लोग रास्ते में मिले होंगे, उनसे पूछ लीजिएगा। कल इसी गांव में ब्रजेश पाठक जी की मीटिंग हुई थी, इस गांव के 8-10 गांव के लोग जुटे थे। इसी बूथ पर हम 5% भी सपा नहीं पाएगी, इनसे पूछिएगा, हम नहीं। 388 बूथ पर हम 70%, 80%, 90% वोट पाएंगे। जहां खाली अकेले चौहान का वोट, खाली अकेले rajbhar का वोट, खाली अकेले निषाद का वोट, दूसरे का वोट नहीं है, तो बहक के भले 2-4% वोट चल जाए, लेकिन वोट मिलना नहीं है। उसी तरह 388 के बाद 76 बूथ ऐसे हैं जहां समाजवादी पार्टी 70%, 80% वोट पाएगी। बेशक जहां अकेले यादव का ही वोट है, अकेले मुसलमान का वोट है, वो पाएगी, हम उसको नकार नहीं सकते। लेकिन शेष 36 बूथ है, 36 बूथ पर 20 वोट हम आगे हो जाएंगे या 20 वोट वो पीछे हो जाएंगे, हम 40 वोट आगे हो जाए, 40 वोट वो, 36 बूथ पर कांटे की टक्कर है। बस इसी को हवा बांध रहे हैं। हम तो गांव में जा रहे हैं, अभी मैं आप नहीं पहुंचे जहां मैं गया था, वो धवरिया सा गांव था। मैं वहां पूछा कि बताओ 42 वोट गिनती से सपा पाएगी, 8 बूथ है, 8 बूथ का आंकड़ा मैं बता रहा हूं कि गिनती से लोगों ने बता दिया कि 40 वोट कहां जीती हैं।
आप तो एकदम कॉन्फिडेंट हैं, एकदम जीत रहे हैं और बहुत अच्छे से जीत रहे हैं।
आप मैं गांव बता देता हूं, आप सबसे बड़ा गांव यहाँ का मशहूर गांव आपका सहरोज है, मशहूर गांव है सहरोज। और उस गांव में आपको बता दूं हम 80% रहेंगे और सपा 30% रहेगी, ये 20% रहेगी।
20% आप 80।
आंकड़ा वोट नहीं है ना। देखिए सबसे बड़ी बात यहाँ जो हवा खड़ा किया जा रहा है कि 50,000 वोट है, 20,000 से ज्यादा यादव को वोटवे नहीं है। हम कह रहे हैं, हम गिना देंगे एक एक वोट किस किस बूथ पर, किस सेक्टर में कितना वोट किस किस जाति का है, ये हम आंकड़ा निकाल के आपको बता रहे हैं। ऐसा खिलवाड़ नहीं बता रहा हूं, ऐसे ही थोड़ा हम बोल रहे हैं।
नहीं, आप यादव पर आजकल कुछ ज्यादा ही खपा है, कुछ न कुछ यादव के बारे में और यादव बिरादरी के बारे में
नहीं, हम नहीं खपा नहीं है, ये हमारे का वोट या नहीं, यादव जी rajbhar का वोट अपने में, निषाद का वोट अपने में, चौहान का वोट अपने में, लोहार का, कुहार का, गोड़ का, नाई का, मियाँ का, सबका वोट अपने में जोड़ते हैं कि खाली अहिरे हैं और तो कोई बाय नहीं, ना ब्राह्मण के गिनती बा ना ठाकुर के गिनती बा। यहाँ सामान्य वर्ग का कुल वोटवे जोन हो पोलिंग 17-18 हजार हो, पूरे चुनाव की बात मैं कर रहा हूँ, 35-36 हजार वोट है, और जबकि पोलिंग इनका ज्यादा से ज्यादा 20-25% होता है, इससे ज्यादा नहीं होगा, लेकिन उसको भी हम 50% मान के चल रहे हैं।
पूरे विधानसभा
इस नाते कि पंडित जी दो चार वोट पकड़ लेते हैं, बाबू साहब पकड़ लेंगे, मजबूरी है, उनके खेत में काम करता है, उनके यहाँ मजदूरी करता है, उनकी मजबूरी है, वो उनको उनके साथ चला जाता है। तो कितना वोट बढ़ा लेंगे, कहां से जीतेंगे महाराज? के जीताई अब के सपा के वोट देत हो? यहाँ हम तो घूमत ही गांव गांव, आप वोटरों से पूछिए, हमसे नहीं।
वोटरों से हम पूछेंगे, लेकिन अब एक हाइपोथेटिकल सवाल है। सवाल ये है कि कई लोग ऐसा भी कह रहे हैं कि इस बार om prakash rajbhar जी को फिक्स करने की पूरी तैयारी है, एक बार हार जाएं उसके बाद।
देखिए om prakash rajbhar, कल 1:30 बजे जेपी नड्डा जी का फोन आया था, वो पॉलिटिकल मामला था हमारा दूसरा। 2 तारीख को आ रहे हैं योगी जी, योगी जी आ रहे हैं तो जो बचा खुचा वोट है वो सब गोलिया जाएगा।
आप किसी पॉलिटिकल व्यक्ति से पूछिए जो थोड़ा सा समझदारी की बात बतियाएगा। 8 दिन पहले स्थिति कुछ रही, हल्ला था, विरोध खाली था, जो बात आपने पहला सवाल किया। आज वो सवाल खत्म हो गया। आज सवाल यहां खड़ा हो गया है, अखिलेश बनाम om prakash rajbhar की लड़ाई हो रही है। अखिलेश भी बाहर नहीं, अखिलेश भी बाहरी, om prakash rajbhar भी बाहरी।
वही तो हम भी कह रहे हैं।
आओ चलो फरिया लो, कई वोट हो तोहार, कई वोट हो, कहाँ पहियन, कौनो ओरी चले, दोहरी गाड़ चले, घोसी चले, कोपा चले, कौनो ब्लाक में चले, ऐसा ही थोड़ा हम ललकारत है यहाँ। <laughs>
बहुत आप खुश भी हैं, हंस भी रहे हैं, कॉन्फिडेंस आपका दिखा भी रहा है, लेकिन ये भी है कि फर्ज कीजिए कि ये चुनाव हार गए तो om prakash rajbhar का क्या होगा? आपको मंत्री बनना है उनको, हाँ,
सवाल ही नहीं है, नहीं देखिए सवाल ही नहीं, देखिए आपको बता दूं, सवाल ही नहीं है। सुबह हमारे कार्यालय में 3-4 बड़े पत्रकार, जैसे आप परिचित हैं, मित्र हैं, वैसे वो लोग भी हैं, तो आए कल लोग, कुछ लोग आए अखिलेश जी के भाई समाचार कवरेज करने के लिए। तो शाम को आए तो फोन किया हम कि आइए हम आपको वो चीज़ खिलाऊंगा जो आपको शायद अभी नहीं मिलेगी कहीं। वो हम लोग चूल्हे पर लिट्टी बनाते हैं कार्यालय पर, तो हम कहे आइए वो चीज़ खिलाते हैं। तो शुद्ध देसी हम लोग बैठ के सब लोग खाना, हमारी आदत है अपने कार्यकर्ताओं के बीच में खाना खाते हैं, वहीं रहते हैं, वहीं से मूव करते हैं। वो लोग आए तो वो सपा के भी कार्यालय गए थे, बीजेपी के भी कार्यालय गए थे और हमारे कार्यालय आए। तीनों जगह आने के बाद कहा सबसे ज़्यादा चहक, सबसे ज़्यादा खुशी आपके कार्यालय में है। और सभी लोगों ने एक स्वर से कहा।
तो आप तो कह ही रहे हैं कि चुनाव अखिलेश वर्सेज om prakash rajbhar हो गया है, ये सुभाषपा वर्सेज सपा हो गया है, भाजपा तो पीछे चली गई है।
नहीं, पीछे नहीं है, एनडीए की लड़ाई है ना। आज कमान हमने संभाली है, कमान माननीय ब्रजेश पाठक जी ने यहाँ संभाली है, कमान यहाँ के जो इंचार्ज बनाए गए हैं वो लोग कमान संभाले हैं। अब बड़े नेता हैं, लड़ाई जब तक लक्ष्य न मिल जाए तब तक पूरी ताकत से लड़नी चाहिए।
चलिए आखिरी सवाल सर आपसे कि जो ये आरोप लगे हैं कि भाई दल बदलू हैं आपके कैंडिडेट, बार बार दल बदल रहे हैं, आप पर भी थोड़ा ये आरोप है कि आप भी पिछली बार थे, लेकिन उन पर ज्यादा है कि बेवजह का चुनाव करा दिए, दल बदल दिए, इसका क्या जवाब है? क्योंकि पूरे शहर में जिससे बात करो यही एक सवाल, एक ही बात आता है।
सही कर, शहर में आप सवाल जो यहाँ कर रहे हैं, सवाल शहर में वो सड़क पे कर रहे हैं। <laughs> आप वो सवाल सड़क पे कर रहे हैं। देखिए, समाजवादी पार्टी पहली बार बसपा से गठबंधन किया, गठबंधन तोड़ा, फिर गठबंधन किया, फिर तोड़ा, कांग्रेस से किया, फिर तोड़ा, फिर गठबंधन किया, रालो से गठबंधन किया, तोड़ा, फिर गठबंधन किया, सुभाषपा से गठबंधन किया, तोड़ा। वो करते हैं तो उनको कोई नहीं बोलता है। बहुजन समाज पार्टी ने 3-3 बार भाजपा से गठबंधन किया, कोई नहीं बोला। कांग्रेस से गठबंधन किया, कोई नहीं बोला। सपा से 2-2 बार गठबंधन किया, तोड़ा, कोई नहीं बोला। खाली om prakash rajbhar इस समय प्रदेश नहीं देश की राजनीति में पता नहीं कौन नशा rajbhar खियौले बा सबके कि सब खाली राजा भर के चर्चा। और जहां तक दल बदलने की बात है, दल बदलना नहीं, समाज का विकास। 4 साल लगातार सरकार रहेगी और सरकार में रह करके हम थाने से लेके तहसील से लेके जिले से लेके समाज की भलाई कर सकते हैं। आप आए हैं, रास्ता देखा आपने ना?
ये रास्ता तो बिल्कुल ही ऐसा है जिसमें गाड़ी चलाना,
अब ये आजादी के बाद 76 साल में उस राजभर बस्ती में रास्ता नहीं बना, ये समाजवादियों की नहीं जिम्मेदारी, ये कांग्रेसियों की नहीं जिम्मेदारी, ये बसपाइयों की नहीं जिम्मेदारी।
तो भाजपा की भी जिम्मेदारी ना 10-6 साल से रास्ता।
बिल्कुल भाजपा में तो हम आए हैं, हम तो ललकारे हैं कि काश मैं मिनिस्टर था तो आप लोगों ने अगर मुझे पत्र दिया होता तो मैं धन में इलाज करा दिया होता। और फिर मैं कह रहा हूं उनसे कि मैं सरकार में शामिल हो चुका हूं, अब पत्र बताया हूं कि पत्र दे देना। अब पत्र जिस दिन हमको मिलेगा 1 महीने के अंदर सर्वे करा के बजट अलॉट करा दूंगा और रास्ता बनेगा।
अच्छा, जितना ये बात कह रहे हैं राजभर जी, आप लोगों को कितना यकीन है, कितना भरोसा है? हैं? मतलब जो कह रहे हैं वो कर देंगे। तो आप लोग राजभर, om prakash rajbhar जी के कहने पे वोट करते हैं, जहां कहेंगे वहां वोट कर देंगे। आपने तो एकदम सबको काडर बना दिया है अपनी जनता को।
ये तो छोटा गांव है यहाँ ना, 2-2 हजार, 2,500-2,500 हजार, 1,500-1,500 हजार, 3-3 हजार वोटर के गांव है। यहाँ 65,000 वोट मायने रखता है ना। अब मिनिमम पोलिंग होगी तो ये 70%, 65%, 60% के ऊपर पोलिंग होगी। अब समझ लीजिए कि लगभग 40,000 तो यही पोलिंग कर देगा। जो आंकड़ा हमने निकाला है, आप समझ लीजिए कि यादव, मुसलमान और जो और वोट उनको मिल रहा है, उनका मुकाबला 3 जातियां कर देंगी, निषाद, राजभर और चौहान, बस। और शेष जो वोट मिलेगा वो बोनस में हम लोगों को है वो 50,000,
तो इतने से आप जीतेंगे।
उतना से जीतेंगे। वो बढ़ सकता है, वो
और मायावती का जो वोट है, जो दलितों का वोट है, उसमें भी जो चमार बिरादरी का वोट है, उसका वो तो
कम से कम हमारे साथ हमको अंदाजा कि 200 से ज्यादा नेता, हम बसपा में 14 साल रहे हैं। देश में पहला व्यक्ति om prakash rajbhar है। जब हम बीजेपी मतलब एनडीए में नहीं शामिल हुए थे, आप भी गवाह हैं, देश में पहला व्यक्ति है om prakash rajbhar जो मायावती जी को प्रधानमंत्री बनाने की बात किया। किसी की हिम्मत नहीं पड़ी, सपा से भी समझौता, कांग्रेस से भी सबसे समझौता कर लिया, किसी नेता ने उनको प्रधानमंत्री की बात नहीं किया, अगर किया तो om prakash rajbhar. तो चमार भाई हमारे बगैर गए। अभी एक गांव से 2 घंटा पहले अरविंद गया था, 1200 वोटर का गांव है, वहां गया तो उन लोगों ने कहा कि भैया देखिए अरविंद जी, हम लोग नेताजी के नाम पर वोट दे रहे हैं क्योंकि हमारी पार्टी लड़ नहीं रही है, हमारे बहन जी के विषय में हमारे हित के लिए अगर कोई बोला तो om prakash rajbhar, इस नाते वो लोग वोट दे रहे हैं। तो वो लोग कहें कि अब वो तो आए नहीं, कहा वो आवे चाहे नहीं आवे, हम लोग उनके नाम पर वोट देंगे। जब बहन जी के नहीं लड़ रही हैं तो हम लोग उनको वोट देंगे।
तो जीत रहे हैं अच्छे से, आपका ये दावा है। तो हमारे साथ थे om prakash rajbhar और इस राजभर बस्ती में हम मौजूद हैं जहां पूरी आबादी लगभग राजभर बिरादरी की है। इनका दावा है कि हर हाल में जीतेंगे। अगर कोई ये सोचता है कि इस चुनाव के बाद ये फिक्स कर दिए जाएंगे तो भारी गलतफहमी में है। और इनका ये भी दावा है कि कम से कम 50,000 वोटों से जीतेंगे। अब नजरें हमारी रहेंगी चुनाव, मतदान और मतगणना दोनों पर। बहुत शुक्रिया सर आपका बात करने के लिए।
Thank you. <laughs>
फिर हमारी किसी अगली शख्सियत से मुलाकात होगी। नमस्कार।